विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद एक बार फिर भाजपा लोकसभा की तैयारी में जुट गई है। सरगुजा जिले में भाजपा ने केंद्र सरकार की योजनाओं के जरिए लोकसभा चुनाव में जीत की तैयारी शुरू कर दी है। दरअसल सरगुजा लोकसभा में तो भाजपा का कब्जा है, यहाँ भाजपा के कमल भान सिंह सांसद हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव में सरगुजा लोकसभा की 8 सीटों पर कांग्रेस ने कब्जा जमाया है। ऐसे में भाजपा समाज के प्रमुख लोगों के साथ साथ संगठनों तक पहुंचने की कवायद में जुट गई है।
प्रधानमंत्री जी की ऐसी योजना है लेकर के और कई ऐसे योजना चला है, डायरेक्ट जनता को प्राप्त हुआ है और पूरे देश चाहता है कि पुनः प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी बने।
तो मंडल में दो दो प्रमुख नेताओं को जिम्मेदारी दी गई है कि वो भाजपा के कार्यकर्ताओं से उनके घर में जाके बात करें और साथ में जो की वोटर, जो प्रतिष्ठित लोग रहते हैं, उनसे सरकार के कामकाज के बारे में और भविष्य में और क्या काम कर सकते हैं और घोषणा पत्र को लेकर वो संवाद करना है। ये दोनों अभियान बहुत तेज गति के साथ सरगुजा में और पूरे Chhattisgarh में हम लोगों ने शुरू किया है।